Now this time in this video we are going to make a simple lottery game. So उसके लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी एक लाइब्रेरी की, जो कि होगा import and that will be random. Random library का हम इस्तेमाल करने वाले हैं एंड इसके अंदर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर एक रैंडम नंबर को जनरेट करूंगा एंड उसको मैं स्टोर करूंगा इस रैंडम नंबर नाम के वेरिएबल में। कैसे जनरेट किया जाए? सो बेसिकली अगर आपको किसी रेंज के बीच में नंबर जनरेट करना है देन उसके लिए आप यहाँ पर रैंड इंट नाम से एक फंक्शन को इस्तेमाल करते हैं। कैसे? दैट विल बी, सबसे पहले हम इस लाइब्रेरी का नाम लिखेंगे क्योंकि हमें लाइब्रेरी इंपोर्ट की है और ये जो रैंड इंट फंक्शन है ये इसी लाइब्रेरी से आता है। So that's why rand int, okay. Then यहाँ पर आपको रेंज स्पेसिफाई करना है, लोअर रेंज और हायर रेंज। सो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो है कि हमें एक वन टू सिक्स के बीच में एक रैंडम नंबर को जनरेट करना है। देन हमें यूजर से एक नंबर को गेस करवाना है इसी रेंज में एंड अगर उस यूजर का गेस इस रैंडम नंबर के इक्वल आ जाता है देन वो एक लॉटरी जीत जाएगा, वरना हार जाएगा। सिंपल गेम है काफी। चलिए अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, रैंडम नंबर हमने जनरेट कर लिया, अब बारी आती है गेस, ठीक, हमें जो यूजर से लेना है। सो इसके लिए ये भी एक नंबर होगा, सो इंटीजर, देन इसके अंदर इनपुट एंड इसके अंदर यहाँ पर मैं लिखूंगा कि जी यू ई एस एस, ठीक, guess a number between where between one to six, right. हमें यहाँ पर रैंडम नंबर भी मिल गया, गेस भी मिल गया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि एक इफ कंडीशन लगाएंगे और यहाँ पर मैं चेक करूंगा कि ये जो गेस है अगर वो इक्वल्स टू इक्वल्स टू है रैंडम नंबर के, सो अगर ये इक्वल होता है तो मैं यहाँ पर एक स्टेटमेंट प्रिंट करूंगा जो कि होगा अमिताभ बच्चन की आवाज में सात करोड़, मतलब हमारी लॉटरी लग गई है, हम जीत चुके हैं। एल्स अगर नंबर इक्वल नहीं होता तो मैं यहाँ पर एक स्टेटमेंट प्रिंट करूंगा दैट विल बी कि oops the number was, the number was random number, right. So बस इतना सा ही सिंपल प्रोग्राम था। चलिए मैंने इसको सेव किया, रन किया एंड अब देखते हैं जरा प्रोग्राम ये फंक्शन कैसे करता है। सो, हमें ये यहाँ से पूछ रहा है कि guess a number between one to six. Okay, so मैंने गेस किया फोर एंड ये मुझे यहाँ पर रिटर्न कर रहा है कि oops the number was two. Okay, so this time the six,
सात करोड़।
सो बस यही हमारा प्रोग्राम था एंड आई होप कि आपको भी यही फीलिंग आएगी एक बार प्रोग्राम को खुद अपने हाथों से टाइप करके और जब बनाएंगे तो लिटरली आपको भी सेम फीलिंग आने वाली है। आई होप कि आपको रैंडम फंक्शन का इस्तेमाल समझ में आया होगा, कैसे करते हैं, किसी रेंज, स्पेसिफिक रेंज के बीच में आपको कैसे वैल्यू जनरेट करनी है वो पता होगी। नहीं पता है तो मैं यहाँ पर एक कार्ड वाले बटन पे एक वीडियो दे रहा हूँ, आप वो देख लीजिएगा, उसमें मैंने रैंडम फंक्शन के बारे में डिटेल में अच्छे से बताया है। सो, चलिए फिर आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। So keep coding, happy learning, good bye.